Hey guys, thank you so much for coming back. कैसे हैं आप बच्चे लोग सारे? मेरा नाम है Sunil Adhikari और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट चैनल EntranceAdda। आज के वीडियो में IIM Rohtak के IPM एंट्रेंस जो हमारा एग्जामिनेशन है उसके एग्जामिनेशन पैटर्न, सिलेबस और कट ऑफ के बारे में ए टू जेड पूरा डिस्कशन होने वाला है। सो इन केस अगर आपको भी क्लास ट्वेल्थ के बाद MBA करना है, वो भी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट से, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए सीधा चलते हैं वीडियो पे। देखिए, IIM Rohtak, IIM Indore हो गया, आईआईएम रांची हो गया, जम्मू हो गया, बोधगया हो गया, ऑलमोस्ट सबका कुछ ना कुछ मिलता जुलता पैटर्न है। सब एक एंट्रेंस लेते हैं, उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू राउंड होता है, रिटर्न एबिलिटी राउंड होता है और उसके बाद फाइनल सिलेक्शन होता है। सो सेम हमारा प्रोसीजर यहाँ पर IIM Rohtak भी अपनाता है। ipmat जो कि IIM indore का है उससे थोड़ा सा मिलता जुलता पैटर्न है, थोड़ी बहुत डिफरेंसेस भी हैं, वो आज के वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, कुल मिला के आपकी स्क्रीन पर जो आपको एक फाइल दिख रही है, प्रेजेंटेशन दिख रही है, आपको पता लग रहा होगा तीन बेसिकली हमारे सेक्शन हमें प्रिपेयर करने हैं। पहला है क्वांटिटेटिव एबिलिटी जिसको हम मैथमेटिक्स बोलते हैं, लॉजिकल रीजनिंग है और वर्बल एबिलिटी है। देखिए, क्वांटिटेटिव एबिलिटी टेंथ लेवल की मैथमेटिक्स आती है। रीजनिंग सेक्शन आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा क्योंकि ये वो चीज़ है जो अभी आपने नहीं पढ़ी है, ना ही टेंथ में, इलेवेंथ में, ना ही ट्वेल्थ में। वर्बल एबिलिटी इंग्लिश लैंग्वेज बहुत ही बेसिक लेवल की आती है, तो आपने जितना भी इंग्लिश अभी तक पढ़ी है सिर्फ उसी को आपको अच्छे से प्रिपेयर करनी है। देखिए, यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर बात करें तो ईच सेक्शन में आपको 40 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और टाइम ड्यूरेशन भी हर सेक्शन की यहाँ पर 40 मिनट्स आपको मिलने वाली है। तो कुल मिला के यहाँ पर आपको 120 मिनट्स मिलने वाले हैं ये तीन सेक्शंस को करने के लिए, राइट। अगर हम बात करें थोड़े से टेक्निकल एस्पेक्ट में तो हर राइट आंसर का बच्चे लोगों आपको चार मार्क्स मिलेगा। हर नेगेटिव आंसर का, that means कोई भी आंसर अगर आप रॉन्ग करते हैं तो उसके माइनस माइनस वन मार्क्स आपके डिडक्ट होते हैं और सारे ही क्वेश्चन आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे, राइट। सारे के सारे आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे। अब सिलेबस की तरफ थोड़ा सा रुख कर लेते हैं और एक और बात मैं आपको बतानी शुरुआत में भूल गया हूं, अगर आप इस एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको बुक्स के लिंक मिल जाएंगे, वहां से आप अपने बुक्स वगैरह देख सकते हैं और परचेज भी आप वहीं से कर सकते हैं, राइट। चलिए आगे बात करेंगे IPM aptitude test syllabus की। तो सबसे पहला हमारा क्वांटिटेटिव एबिलिटी है। देखिए, जैसे मैंने आपको बताया था टेंथ लेवल की बेसिक अगर अर्थमेटिक आपकी अच्छी थी तो आप ये सेक्शन को आराम से कर लेंगे। नंबर सिस्टम आपको देखने को मिलता है, परसेंटेज आती है आपके, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट आपके सेक्शन आता है, profit and loss and distance आता है, एवरेज आता है, टाइम एंड वर्क आता है, रेशियो प्रपोर्शन एंड वेरिएशन आता है, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस आता है, सीक्वेंस एंड सीरीज आता है, मेंसुरेशन के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं, permutation and combination, probability equations, Logarithm, geometry, coordinate geometry, matrix and determinants, right. So ये हमारे पूरा हमारा सिलेबस बनता है मैथमेटिक्स का। आगे हम बात करें तो बेसिस ऑफ डाटा इंटरप्रिटेशन भी मैथमेटिक्स में ही आपका, और डाटा सफिशिएंसी भी आपका, वह जो आपकी क्वांट है, क्वांटिटेटिव एबिलिटी है मैथमेटिक्स है, उसका पार्ट है। रीजनिंग की बात करें, देखिए ये वो चीज़ है जो आपने अभी तक नहीं पढ़ी है, तो यहाँ पर आपको सीक्वेंसिंग एंड अरेंजमेंट एक सेक्शन होता है, टीम सिलेक्शन होता है, ब्लड रिलेशन होता है, डायरेक्ट सेंस होता है, statement, argument, true and false होता है, और वेरियस टाइप की एनालॉजी होती है जो आपको अच्छे से प्रिपेयर करनी है, राइट। uh, सबके लिए मैंने बुक्स वगैरह सजेस्ट कर रखी है आपके सेक्शन वाइज भी, गाइड भी, तो आप वहां से एक बार रेफर कर सकते हैं अगर आपको ठीक लगता है तो, राइट। चलिए वर्बल एबिलिटी की बात करेंगे तो यहाँ पर error, correction, grammar and sentences आते हैं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आता है, पैराजम्बल आते हैं, आइटम्स एंड फ्रेसेस आता है, फिलिंग द ब्लैंक्स आता है, पैरा कंप्लीशन आता है, एंटोनमस, सिनोनिमस और कंफ्यूजिंग वर्ड्स आपको देखने को मिलता है इंग्लिश में, राइट। अगर हम कट ऑफ की बात करें, देखिए कट ऑफ स्पेसिफिकली हम बात कर लेते हैं, जनरल कैंडिडेट को नियर अबाउट 260 प्लस आपको स्कोर करना पड़ेगा, ये पिछले ट्रेंड्स के हिसाब से है। अगर आप ओबीसी हैं 195 से 200 के बीच, एसटी एससी हैं तो नियर अबाउट 150 के नियर अबाउट आपको स्कोर करना है, और ईडब्ल्यूएस से हैं तो 200 से 205 के बीच आपको स्कोर करना है। ये सब ट्रेंड हमने पिछले कट ऑफ के बेसिस पर हमने ये प्रिडिक्ट करा है, राइट। आगे बात कर लेते हैं हमारा फाइनल सिलेक्शन कैसे होता है। देखिए कंफ्यूजन ये भी रहती है आईपीएम वगैरह में कि सिलेक्शन कैसे होता है। देखिए आईपीएम का जो एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, जिसकी अभी हमने बात करी, तीन सेक्शन होते हैं, रीजनिंग का, मैथमेटिक्स का और इंग्लिश का, उसका वेटेज रहता है 45 और पीआई का वेटेज रहता है 15 और पास्ट एकेडमिक्स, जैसे मैंने बताया आपको टेंथ एंड ट्वेल्थ में जितनी अच्छी परसेंटेज रहेगी उतना ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलने वाला है इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन में, और टोटल मिला के हमारे हंड्रेड मार्क्स होते हैं, राइट। सो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इक्वल वेटेज है, पीआई का भी वेटेज है, आपके अगर एकेडमिक्स अच्छे हैं, टेंथ ट्वेल्थ में परसेंटेज अच्छी है तो उसका भी फ़ायदा मिलता है, प्लस अगर आपके एंट्रेंस में अच्छे हैं तो और ज़्यादा चांसेस आपके बढ़ जाते हैं इस एग्जामिनेशन को क्रैक करने के, राइट। सो आपको कम से कम एक से डेढ़ महीने की एक डिटेल स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी इस एग्जामिनेशन को क्रैक करने की। जैसे मैंने आपको बताया, आपको सिलेबस बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, आप जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाएंगे, जितने ज़्यादा सैम्पल पेपर्स वगैरह ट्राई करेंगे, जितने ज़्यादा रीजनिंग वगैरह को आप अच्छे से स्ट्रॉन्ग करेंगे, उतने ज़्यादा आपके चांसेस बढ़ जाएंगे इस एग्जामिनेशन को क्रैक करने का। अगर इंग्लिश की बात करें तो बेसिक लेवल की इंग्लिश है, जितने ज़्यादा पेपर सॉल्व करेंगे आप उतना ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता रहेगा। Similar goes with the mathematics section में भी यही है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी लेवल नहीं आता है आपका। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, एक से डेढ़ महीना भी आप अच्छे से अगर प्रैक्टिस करते हैं तो बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं और आपको एक चांस मिल सकता है IIM रोहतक के आपको आईपीएम प्रोग्राम में ज्वाइन करने का, जैसे मैंने आपको बताया था। पिछला वीडियो आई होप सो आपने देखा होगा, जहां पर हमने फीस स्ट्रक्चर वगैरह डिस्कस करा था कि फीस स्ट्रक्चर क्या रहता है, कौन कौन से कोर्सेज करने का आपको मौका मिलता है आईपीएम के थ्रू, राइट। सो उम्मीद करता हूँ आज का सेशन आपके लिए वैल्यूएबल रहा होगा। ऐसे ही जितने भी टॉप मोस्ट एंट्रेंस एग्जामिनेशन है उसके वीडियोस हम बनाते रहते हैं, time to time almost daily videos आते हैं। सो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, नोटिफिकेशन बेल को आप हिट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत कुछ खास हो सकता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.